Hello students, welcome, good evening. I hope you are all doing good. तो स्टूडेंट्स आज की क्लास में हमको क्या कवर करना है, हमको कवर करना है फुल वीक, एक सेकेंड, तो full week current affairs revision की स्टूडेंट्स एक क्लास है हमारी। पिछले हफ्ते के सैटरडे से लेके आज फ्राइडे तक पूरे वीक को स्टूडेंट्स हम रिवाइज करेंगे क्वेश्चन आंसर्स फॉर्मेट में। वैसे तो ये क्लास स्टूडेंट सिक्स पार्ट्स की होती है, पर आज वाली क्लास फोर पार्ट्स की ही है क्योंकि बीच में मुझे एक दो दिन छुट्टी लेनी पड़ी थी, ठीक है। तो फोर पार्ट की क्लास है और हर पार्ट में, हर जो पार्ट है उसमें हमारे फोर्टीन क्वेश्चन हैं। फोर्टीन क्वेश्चन में से पहले दो क्वेश्चन है स्टैटिक अफेयर्स के, अगले आठ क्वेश्चन है current affairs के, अगले दो क्वेश्चन है सोशल स्टडीज़ के और आखिरी के दो क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग, ठीक है। इस तरह से इस क्लास को कंडक्ट करेंगे। तो part one, part two, part three, part four, इस तरह से चार पार्ट में क्लास को रखेंगे। पार्ट वन और टू के बाद एक छोटा सा ब्रेक रख लेंगे, फिर पार्ट थ्री और फोर कंडक्ट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमारी क्लास होगी। टोटल हम यहाँ पर कुछ फोर्टी एट के आसपास, ऑलमोस्ट फिफ्टी के आसपास क्वेश्चंस के थ्रू पूरे वीक को रिवाइज करने की कोशिश करेंगे। एक बार मैं जल्दी से क्लास की ऑडियो वीडियो चेक कर लेता हूँ। तो पार्ट वन ठीक है सुन, तो मेरी तरफ से तो क्लास की ऑडियो बिल्कुल ठीक है। Hello Kunika, hello Vishal, welcome, good evening. ठीक है सुन, तो क्लास को करते हैं शुरू। सबसे पहले बात कर लेते हैं मेरे बारे में। मेरा नाम है Abhinav Joshi. Bank exams category में एक मेंटर और कोच की तरह मैं आपको यहाँ पर पढ़ाता हूँ। अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे एक प्लस वेरीफाइड एजुकेटर हूँ। तीन साल से ज़्यादा टाइम से मैं स्टूडेंट्स को current affairs, स्टैटिक अफेयर्स और बैंकिंग अफेयर्स की तैयारी करवा रहा हूँ वेरियस गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। अनअकैडमी की ऐप पे स्टूडेंट्स काफ़ी सारे बैचेस हैं जो कि आप लोगों के लिए क्रिएट कर दिए गए हैं। आने वाले एग्जाम में बैचेस आपकी काफ़ी मदद कर सकते हैं। हर एक बैच जो अनअकैडमी के ऐप पे बनाया जाता है उसमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, जैसे पूरा सिलेबस कवर कराया जाए, टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाएं, पीडीएफ स्टडी मटेरियल दिया जाए, वीकली क्विज मॉक टेस्ट रखा जाए और डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस आप लोगों के लिए यहाँ पर रखे जाए, ठीक है। स्टूडेंट्स अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे, अनअकैडमी के ऐप पे एक प्लस कोर्स जिसमें मैं भी पढ़ा रहा हूँ दिसंबर महीने में, वो है target batch IBPS clerk mains 2021। uh, मैं आपको यहाँ general awareness करा रहा हूँ। किस तरह से करवा रहा हूँ, पिछले तीन से चार महीने की ड्यूरेशन के हिसाब से बेस्ट 500 क्वेश्चन आंसर जो कि आपको revision में बहुत मदद करेंगे, आपका काफ़ी सारा जो डाटा है उसमें काफ़ी मदद करेंगे। यह मैं आपको कवर करा रहा हूँ। फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर से बैच शुरू हो चुका है। मेरी क्लासेस होती है स्टूडेंट्स मंडे, ट्यूसडे और थर्सडे, हफ्ते के तीन दिन, साढ़े तीन से पाँच बजे के बीच में, ठीक है।
ये ड्यूरेशन स्टूडेंट्स क्लासेस का, और ये मैं आपको करवा कर रहा हूँ बेस्ट 500 क्वेश्चंस क्वेश्चन आंसर्स आखिरी तीन से चार महीने के। तो बाकी सब्जेक्ट्स पढ़ाने वाले कौन कौन से एजुकेटर्स हैं उनकी डिटेल्स, उसके अलावा इस बैच के क्या क्या फीचर है जैसे live classes, regular doubt clearing session, ये सारी चीज़ें मैंने आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल करा दी, ठीक है, आप इसको देख सकते हो। स्टूडेंट्स अनअकैडमी के ऐप पे जब भी आप कोई प्लस कोर्स अटेंड करोगे उसके कुछ फायदे होंगे, आपको लाइव क्लासेस मिल जाए मिल जाएंगे, वीकली टेस्ट मिल जाएंगे अटेम्प्ट करने को, unlimited access to all the material मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रक्चर कोर्सेज होंगे और उसके अलावा भी काफ़ी सारे फायदे हैं जो कि इन प्लस कोर्सेज में आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। स्टूडेंट्स आप अनअकैडमी के ऐप से अगर bank exams की तैयारी करना चाहते हो तो ये ड्यूरेशन के हिसाब से ये प्राइजेस पे आपको सब्सक्रिप्शन बिल्कुल अवेलेबल हो जाएगी। रेफरल कोड आप यूज़ कर सकते हो A B H I five zero. इस रेफरल कोड को यूज़ करने से एडिशनल टेन परसेंट ऑफ भी स्टूडेंट्स आपको बिल्कुल यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। एक और तरह की स्टूडेंट सब्सक्रिप्शन आती है जो कि होती है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। अब इसके क्या फ़ायदे होते हैं मैं आपको बताता हूँ। आइकॉनिक की ड्यूरेशन और प्राइसेस यहाँ लिखे हुए हैं। आइकॉनिक में भी रेफरल कोड काम करता है A B H I five zero. जो आइकॉनिक कोर्स है उसमें क्या होता है स्टूडेंट्स, आपको प्रायोरिटी दी जाती है डाउट सॉल्विंग में, लाइव क्लासेस में, कोई टॉपिक समझाने में। तो अगर आपको लगता है ये आपके काम का फीचर है तो आप आइकॉनिक कोर्स को भी बिल्कुल अवेल कर सकते हो, ठीक है। दिसंबर के महीने में कौन कौन से ऑफर्स, कितनी ड्यूरेशंस के ऊपर आ, कितने एडिशनल बेनिफिट्स आपको मिलेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने लगा रखी है स्टूडेंट्स। यहाँ पर भी रेफरल कोड बिल्कुल काम करेगा, इसको आप हर जगह यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अनअकैडमी के ऐप पे स्टूडेंट्स मेरी स्पेशल क्लासेस आती है, स्पेशल फ्री क्लासेस या टोटली फ्री होती है आपके लिए। सिंपली अनअकैडमी के ऐप पे जाओ, Abhinav Joshi नाम से मेरी प्रोफाइल है, वहाँ जाकर सर्च करो। Daily current affairs की class, special map class, revision class, banking और इकॉनमी, स्टैटिक अफेयर्स, बहुत सारी क्लासेस जो मैं यहाँ लेता हूँ, आप बिल्कुल उनको जाके ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। स्टूडेंट्स अनअकैडमी के ऐप पे जब भी आप क्लास अटेंड करो, रेज हैंड फीचर को यूज़ करना मत भूलना। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर होता है। इसमें क्या होता है, आप डायरेक्टली अपने एजुकेटर से बात कर सकते हो, जैसे कोई भी डाउट है, कोई भी चीज़ है उसको पूछ सकते हो। तो जैसे हम फ़ोन पे बात करते हैं, इस तरह से आप अपने एजुकेटर से यहाँ बात कर सकते हो, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, आपको मैं बैंक मेगा कॉम्बैट के बारे में जरूर बता दूं, हमारी कंट्री का काफ़ी बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट है, हर संडे इसको रखा जाता है। सिंपली अनअकैडमी की ऐप पे जाओ, कॉम्बैट पे क्लिक करो, रेफरल कोड मांगा जाए तो A B H I five zero referral code को यूज़ करके आप अपने आप को इनरोल कर सकते हो, इस टेस्ट को दे सकते हो और बहुत तरह के रिवॉर्ड्स आप लोग यहाँ पर जीत सकते हो। ठीक है students, we are all set for today's class, let's crack it. शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को। स्टूडेंट्स अगर आपको क्लासेस के लिंक्स और क्लासेस की पीडीएफ्स रेगुलर चाहिए तो टेलीग्राम चैनल का नाम है C A by Abhinav Joshi Unacademy. इस टेलीग्राम चैनल पे क्लासेस के लिंक, पीडीएफ सब कुछ आपको अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं। इलेवेंथ ऑफ दिसंबर से सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर के बीच का ये क्लास ये पूरी रखी जाएगी। क्वेश्चन आंसर्स फॉर्मेट में पूरी क्लास को हम रखेंगे। टोटल चार पार्ट में इस क्लास को रखा जाएगा और हर पार्ट में चौदह क्वेश्चन होंगे, ठीक है। चौदह क्वेश्चन में पहले दो क्वेश्चन स्टैटिक, अगले आठ क्वेश्चन current affairs, अगले दो क्वेश्चन सोशल स्टडीज और आखिरी के दो क्वेश्चन फाइनेंस और बैंकिंग के रखे जाएंगे, ठीक है दोस्तों। शुरू करते हैं।
पहले पार्ट का पहला क्वेश्चन स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने। क्वेश्चन है, एक कंट्री है सीशेल, ये एक इंडियन ओशन की कंट्री है सीशेल, इसकी कैपिटल क्या होती है? स्टूडेंट्स, आपको कोई भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, ऑडियो वीडियो में कोई दिक्कत आ रही है, फिर आपको कोई डाउट है, इन सब चीज़ों के लिए लाइव चैट ऑप्शन आप लोग यूज़ कर सकते हो। मैं आप लोगों की लाइव चैट को रेगुलरली चेक कर रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है, what is the capital of Seychelles? Victoria, Freetown, Vilnius या फिर जॉर्ज टाउन। तो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है सीशेल्स की कैपिटल होती है विक्टोरिया। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो अगर स्टूडेंट्स आप देखो इस मैप की तरफ, तो ये है इंडिया और ये नीचे सारा इंडियन ओशन है। इंडियन ओशन में यहाँ पर ये अफ्रीका के बगल में मडागास्कर के ऊपर एक कंट्री है सीशेल्स। कैपिटल इसकी विक्टोरिया। करेंसी ये लोग यूज़ करते हैं सीशेल रुपी, और, और तो मुझे लगता है हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट कुछ है, ठीक है। ये अफ्रीका, ये एशिया नहीं, अफ्रीकन कंट्री है सीशेल, ठीक है। चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने। नॉन अलाइंड मूवमेंट के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? बिल्कुल सही सुरेश, विक्टोरिया बिल्कुल सही अटेम्प्ट कर रहे हो। अब नॉन अलाइंड मूवमेंट क्या था? जब स्टूडेंट्स 1945 में वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुई तो दुनिया में ना एक सुपर पावर की कमी थी, तो दो कंट्रीज लड़ रही थी सुपर पावर बनने के लिए, यूएसए और यूएसएसआर, जिसको सोवियत यूनियन भी बुलाते हैं, ठीक है। तो जब ये लड़ रहे थे उस टाइम को बुलाते हैं कोल्ड वॉर। ये लड़ाई इनकी चली नाइनटीन नाइन्टी वन तक, जब तक यूएसएसआर टूट नहीं गया, डिसइंटीग्रेट हो गया, ठीक है। तो इस पूरे टाइम में ना नाइनटीन फोर्टी फाइव से नाइनटीन नाइन्टी वन के टाइम पे ये दुनिया भर की कंट्रीज को अपने साथ लेने की कोशिश करते थे। यूएसए कंट्रीज को बोलता था आप हमारे साथ आ जाओ, यूएसएसआर बोलता था आप हमारे साथ आ जाओ, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इन्होंने तंग किया हुआ था दुनिया भर की कंट्रीज को। तो उस टाइम पे ग्रुप बना N A M, non aligned movement, India भी इसका पार्ट था। ये वो कंट्रीज थी जो कहती थी ना हम यूएसए की तरफ जाएंगे ना यूएसएसआर की तरफ। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? Singapore, Belgium, Brussels, United States New York, Indonesia, Jakarta. इसका बिल्कुल सही आंसर है इंडोनेशिया कैपिटल जकार्ता में आपको हेडक्वार्टर्स मिलेंगे नैम के। और इंडिया भी काफ़ी बड़ा मेंबर था नैम का, चाहे हमारा थोड़ा इंटरेस्ट सोवियत यूनियन की तरफ था, पर हम नैम के मेंबर थे, ठीक है। ठीक है, आगे चलते, बहुत अच्छा क्वेश्चन है current affairs का। आपको याद होगा स्टूडेंट्स, हमने 2019 में लॉन्च किया था चंद्रयान 2 को, पर उस मिशन में थोड़ी दिक्कत आ गई थी। आपको याद होगा सोशल मीडिया पे आपने वो वीडियो पिक्चर देखी होगी जब के सिवान रोने लग गए थे, ठीक है, इसरो के चीफ, क्योंकि चंद्रयान 2 ठीक से लैंड नहीं कर पाया था। तो जो चंद्रयान 2 में कमी आ गई थी वो हम चंद्रयान 3 से पूरी करेंगे। तो चंद्रयान 2 में क्या था, ऑर्बिटर भेजा, ऑर्बिटर तो बिल्कुल ठीक से काम कर रहा है मून के आसपास, पर लैंडर ठीक से लैंड नहीं कर पाया था, बस यही दिक्कत हो गई थी, ठीक है। अब लैंडर हम लोग भेजेंगे स्पेशली चंद्रयान 3 में, ठीक है। तो जो चंद्रयान 3 है इसको लॉन्च किया जाएगा कब? ये रिसेंटली हमारी कंट्री की सरकार ने बताया क्या इसको लॉन्च करेंगे 2022 के फर्स्ट क्वार्टर में, 2022 के सेकंड में, 2022 के थर्ड क्वार्टर में या फिर 2023 के फर्स्ट क्वार्टर में। देखो, एक जो साल होता है जो जनवरी से शुरू होता है दिसंबर में आके खत्म होता है, इसमें चार क्वार्टर्स होते हैं। क्वार्टर वन जनवरी फरवरी मार्च, क्वार्टर टू अप्रैल मई जून, फिर जुलाई अगस्त सितंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, ठीक है। ये हो गए एक साल के चार क्वार्टर्स। अगर फाइनेंशियल क्वार्टर लिखा जाए तो फाइनेंस फाइनेंशियल ईयर पहली अप्रैल को शुरू होता है। फाइनेंशियल क्वार्टर पहला होता है अप्रैल मई जून, दूसरा होता है जुलाई अगस्त सितंबर, तीसरा होता है अक्टूबर नवंबर दिसंबर। और फाइनेंशियल ईयर का चौथा क्वार्टर होता है कैलेंडर ईयर के पहले तीन महीने जनवरी फरवरी मार्च, क्योंकि इकतीस मार्च को फाइनेंशियल ईयर खत्म होता है, ठीक है। ये दोनों मैंने आपको क्वार्टर वाला सिस्टम से समझा दिया। इसका बिल्कुल सही आंसर है थर्ड क्वार्टर ऑफ 2022। तो मतलब कि जनवरी फरवरी मार्च, अप्रैल मई जून, जुलाई अगस्त सितंबर। जुलाई अगस्त सितंबर के टाइम में अगले साल चंद्रयान थ्री को लॉन्च कर दिया जाएगा। चंद्रयान थ्री बहुत इंपॉर्टेंट मिशन होगा क्योंकि इसमें एक लैंडर होगा जिसको हम मून के सरफेस पर लैंड कराएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट मिशन होगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये हैं जितेंद्र सिंह, हमारी कंट्री के minister of state for space. इन्होंने इन्होंने लोकसभा में अनाउंसमेंट करी कि हम अगले साल अगले साल इंडिया चंद्रयान थ्री को लॉन्च कर देगा और मे बी 2023 में जाके हमारा बहुत बड़ा जो मिशन है गगनयान, तो गगनयान जो बहुत बड़ा मिशन है वो 2023 तक प्लान करें लॉन्च कर रहा है। गगनयान हमारी कंट्री का पहला ऐसा मिशन होगा जिसमें हम लोग ह्यूमंस को स्पेस में भेजेंगे, तो पहला मैन्ड मिशन होगा गगनयान, ठीक है। आगे चलते हैं, चौथा क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। वो कौन सी कंट्री है जिसने रिसेंटली डिप्लोमेटिक टाइज तोड़ दिए हैं ताइवान के साथ और उन्होंने रिकॉग्नाइज कर लिया चाइना को? आज बड़े ऐसे क्वेश्चन है जिसमें थोड़ी चीज़ें समझाने वाली है। तो ये चाइना इतना बड़ा हमारे इंडिया के बगल में, ये चाइना, और चाइना के साथ एक छोटी सी आइलैंड कंट्री है ताइवान। अब जो ताइवान है ना, ताइवान ये भी अपने आप को चाइना बुलाता है, ये बोलते हैं हमें रिपब्लिक ऑफ चाइना, और हमारे बगल वाला चाइना बोलता है हमें पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, ठीक है। तो ताइवान भी अपने आप को चाइना बुलाता है, ये भी, ये तो चलो चाइना अपने आप को बुलाते हैं, ठीक है। अब चाइना, ये जो हमारे बगल वाला चाइना, इसने एक दुनिया में पॉलिसी शुरू की हुई है, वन चाइना पॉलिसी। ये क्या कहता है? ये कहता है अगर आपको ताइवान के साथ रिलेशन रखने हैं तो रखो, फिर आप हमारे साथ रिलेशन मत रखना कोई भी। अगर आपको हमारे साथ रिलेशन रखना है तो ताइवान के साथ रिलेशन तोड़ दो। जैसे इंडिया ताइवान को एक कंट्री नहीं मानता क्योंकि हमको चाइना के साथ काफ़ी ट्रेड वगैरह करना होता है, ठीक है। दुनिया में गिनती की चौदह ऐसी कंट्रीज थी जो ताइवान को एक कंट्री मानती थी, तो अगर वो ताइवान को कंट्री मानते थे तो वो इस चाइना के साथ कोई रिलेशन नहीं रखते थे। उसमें से एक कंट्री थी जिसने रिसेंटली ताइवान के साथ रिलेशन तोड़ दिया और चाइना के साथ शुरू कर दिए। क्या इसका नाम है बेलीज़, ग्वाटेमाला, होंडुरास या निकारागुआ? इस क्वेश्चन का सुन जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है असल में निकारागुआ, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, पहले तो न्यूज़ दिखाता हूँ। तो ताइवान को का एक दोस्त कंट्री था निकारागुआ, पर अब उसने रिलेशन तोड़ दिया ताइवान के साथ और अब चाइना के साथ रिलेशन शुरू कर दिए। तो ताइवान के लिए बिल्कुल अच्छी चीज़ नहीं, सिर्फ तेरह कंट्रीज बची हैं, एक वेटिकन सिटी है जो अभी भी ताइवान को एक कंट्री मानता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, हुआ क्या? हुआ ये, निकारागुआ आपको मिलेगा नॉर्थ अमेरिका में, ये थोड़ा यूनाइटेड स्टेट्स के नीचे यहाँ पर, इसको सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज बुलाते हैं। निकारागुआ की कैपिटल होती है मनागुआ, ठीक है। अब जो निकारागुआ के प्रेसिडेंट है ना डेनियल ओर्टेगा, ये अपनी कंट्री को ज़्यादा अच्छे से नहीं चला रहे हैं, यहाँ करप्शन है बहुत है, इलेक्शन ठीक से नहीं हो रहे हैं। तो यूनाइटेड स्टेट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी कि वो यहाँ पर चीज़ें ठीक करे, उसने और ख़राब कर दी। यूनाइटेड स्टेट्स ने फाइनेंशियल सैंक्शन लगा दिए, ये सब बोल दिया कि हम आपको डॉलर नहीं यूज़ करने देंगे क्योंकि आप इलेक्शन ठीक से नहीं कराते हो। अभी किसी कंट्री पे अगर यूनाइटेड स्टेट्स फाइनेंशियल सैंक्शन लगाएगा उससे प्रॉब्लम सॉल्व तो कैसी होगी, प्रॉब्लम और बढ़ गई, इस कंट्री में फाइनेंशियल क्राइसिस आना शुरू हो गया। इस कंट्री ने क्या किया, जैसे आज से कुछ साल पहले वेनेजुएला ने किया था, इसने भी रशिया और चाइना से मदद मांग ली और रशिया चाइना बहुत खुशी खुशी मदद करते हैं उन कंट्रीज़ की जो यूएसए के अगेंस्ट है। चाइना ने फाइनेंशियल मदद दे दी डॉलर्स वगैरह, और रशिया ने अपनी मिलिट्री को भेज दिया बस, और निकारागुआ ने सारे रिलेशन तोड़ दिए ताइवान के साथ। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में लगा होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है। बड़ा सिंपल क्वेश्चन, हमारी कंट्री में जो टेस्ट की क्रिकेट टीम है उसके कैप्टन कौन है? कोशिश करो अटेम्प्ट करने की, तब तक मैं थोड़ा पानी पी लेता हूँ। Who is the captain of India's test cricket team? Virat Kohli, Rohit Sharma, K L Rahul, Shikhar Dhawan. आपको पता होगा अभी थोड़ी कंट्रोवर्सी चल रही है हमारी कंट्री में, इतनी आपके लिए काम की नहीं है, नहीं तो मैं बता ही देता आपको। तो क्वेश्चन है कि इंडिया की जो क्रिकेट में टेस्ट टीम है, ठीक है, आपको पता है तीन तरह की टीम्स होती हैं, मतलब तीन तरह के फॉर्मेट्स हैं जो दुनिया में खेले जाते हैं। एक तो टी ट्वेंटी, एक होता है ओडीआई मतलब वन डे इंटरनेशनल, और तीसरा कौन सा होता है टेस्ट। तो टी ट्वेंटी में तो विराट कोहली की जगह रोहित शर्मा ने कैप्टनसी ले लिया। ओडीआई की इस टाइम पे कंट्रोवर्सी चल रही है, वैसे ओडीआई के कैप्टन भी रोहित शर्मा हो चुके हैं। टेस्ट के कैप्टन कौन है? तो इसका बिल्कुल सही आंसर है विराट कोहली, ठीक है। तो अभी आपको पता होगा स्टूडेंट्स, थोड़ी ये कंट्रोवर्सी जो चल रही है वनडे इंटरनेशनल की कैप्टनसी को लेकर, ठीक है, काफ़ी कुछ चल रहा है सौरव गांगुली, रोहित शर्मा, विराट कोहली के बीच में, पर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैं आपको इतना बता भी नहीं रहा, ठीक है। आगे चलते हैं, ठीक है। छठवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। तो आंग सान सूकी, ठीक है, आंग सान सू, सूकी ऐसा कुछ नाम है इनका, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़े लीडर है और इनको रिसेंटली जेल कर दी गई, ठीक है। आपसे पूछा रहा है किस कंट्री के बड़े लीडर है। Aung San Suu Kyi was sentence to four years imprisonment, मतलब चार साल के लिए इनको जेल में डाल दिया गया। अभी तो इनकी जेल और बढ़ाने की कोशिश की जाएगी, इनकी जेल की लेंथ। तो आपसे पूछा रहे किस कंट्री के काफ़ी बड़े सिविलियन लीडर हैं, भूटान के, चाइना के, थाईलैंड के, म्यांमार के। आ, सत्यम हिंदुस्तानी बिल्कुल आ, नहीं, हिंदुस्तानी बी नहीं, डी, इसका सही आंसर है बिल्कुल डी, म्यांमार। तो स्टूडेंट्स बहुत बड़े लीडर है म्यांमार के। म्यांमार में डेमोक्रेसी लाने के पीछे इनका बहुत बड़ा हाथ था।
पर इसी साल 2021 में म्यांमार की जो मिलिट्री है उसने डेमोक्रेसी ख़त्म कर दी, सरकार ख़त्म कर दिया और मिलिट्री रूल शुरू कर दिया। इसको तख्ता पलट भी बुला लेते हैं, तक, तख्ता पलट कर दिया, या इसको कू भी बोल लेते हैं, मिलिट्री कू, ठीक है। तो कू क्या होता है? तख्ता पलट। तो वहाँ की आर्मी को पता है कि अगर वापस से कभी डेमोक्रेसी आएगी, ठीक है, अगर वापस से कभी डेमोक्रेसी आएगी तो यही लेकर आएंगे, यही आ, कर पा, यही वापस लाएंगे डेमोक्रेसी, ठीक है। सो ठीक है, तो वहाँ की जो मिलिट्री है, ठीक है, उन्होंने क्या किया, जैसी तख्ता पलट हुआ सारे बड़े बड़े जो लीडर्स हैं उनको अरेस्ट किया, इनको भी अरेस्ट कर दिया और अब इनके ऊपर बेफालतू में जानबूझ के इनके ऊपर चार्जेस लगा रहे हैं, ठीक है, कि आपने ये गलती करी, वो गलती करी, और जानबूझकर इनको बस जेल में डालकर इनको एक लंबे सेंटेंस देना चाहते हैं, जेल का सेंटेंस, ताकि ये वापस से एक्टिव ना हो पाए और वापस से ये डेमोक्रेसी ना लेके आ पाए। बिल्कुल सही सत्यम। तो इनको कह रहे हैं कि आपने कोविड नॉर्म्स तोड़े, कैसे? आप अपनी गाड़ी से बाहर निकले थे अपने जो लोग हैं उनको ऐसे वेव करने के लिए, चाहे इन्होंने मास्क भी डाला था, कहते हैं आपने कोविड नॉर्म तोड़े, बहुत ऐसी गलत गलत से आरोप लगा दिए। आपके बॉडीगार्ड के पास जो वॉकी टॉकी है वो अप्रूव्ड नहीं है। मिलिट्री इस तरह के रूल्स लगा लगा के इनको कई कई सालों की जेल करिए, ताकि मिलिट्री कोशिश ये करिए ताकि ये बाहर ना आ सके फिर से डेमोक्रेसी ना लेके आ सके, ठीक है। तो Myanmar Aung San Suu Kyi sentence to jail, और म्यांमार जो बिल्कुल इंडिया के बगल में ही है, ठीक है, इसका पुराना नाम होता था बर्मा, कैपिटल है नी बिडवा, और करेंसी लोग यूज़ करते हैं म्यांमार इसकी कैट, पॉपुलेशन है यहाँ की कुछ साढ़े पाँच करोड़ के आसपास, ठीक है। चलते हैं अपने सातवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का, पूछा जा रहा है किसने जीता gold medal men's 55 KG snatch category में। स्नैच वो वेट लिफ्टिंग की कैटेगरी होती है, जिस टाइम पे कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 चल रही, मतलब अब तो खत्म होगी। कॉमनवेल्थ कंट्रीज आपको पता ही है वो कंट्रीज होती हैं जिस जो बहुत लंबे टाइम तक ब्रिटिश राज में रही, इनके बीच में गेम्स भी होती हैं। तो कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2021 में एक इंडियन ने गोल्ड मेडल जीता मेंस 55 केजी स्नैच कैटेगरी में। क्या इंडियन का नाम था? सुमित चानू, विकास ठाकुर, प्रदीप सिंह, संकेत महादेव सागर। तो आपको पता है वेट लिफ्टिंग दो तरह की होती है, स्नैच और दूसरी कौन सी होती है, नाम ही भूल गया मैं दूसरी कैटेगरी का। तो एक में जिसमें आपको सीधे उठा के वेट सर के ऊपर लेके जाना होता है, और एक जिसमें आपको मतलब अपने शोल्डर पे रख सकते हो उसके बाद ऊपर लेके जाना होता है, ठीक है। तो ये स्नैच होती है सीधे ऊपर लेके जाने वाली। इसमें जो गोल्ड मेडल जीता है उन इंडियन का नाम है संकेत महादेव सागर, ठीक है। तो Commonwealth weight lifting championship, Sanket Mahadev Sagar wins gold, create new national record in snatch. दूसरी अगर किसी को याद है तो प्लीज़ मुझे बता दो कि दूसरी कौन सी होती है, मैं भूल ही गया। वो कुछ दो वर्ड्स होते हैं, पुश एंड होल्ड ऐसा कुछ होता है, क्लीन एंड जर्क, हाँ एक होती है क्लीन एंड जर्क और एक होती है स्नैच, ठीक है। तो इन्होंने स्नैच में जीता है गोल्ड मेडल। आगे चलते हैं, नहीं, पावर लिफ्टिंग नहीं, क्लीन एंड जर्क। एक होता है क्लीन एंड जर्क, एक होता है स्नैच। पावर लिफ्टिंग थोड़ी अलग चीज़ होती है। चलते हैं अपने आठवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने एक cyber security skills training program launch किया इंडिया में? इस प्रोग्राम में एक लाख से ज़्यादा लोगों को साइबर सिक्योरिटी के स्किल्स सिखाना चाहते हैं। क्या ये प्रोग्राम लॉन्च किया माइक्रोसॉफ्ट ने, गूगल ने, अमेजॉन ने, मेटा ने? मेटा आपको पता है वो फेसबुक का नया नाम है, ठीक है। Which organization has launched a cyber security skills training program in India to train over 1 lakh people? तो सत्यम बोले कि इस तरह से जो प्रोग्राम है मेटा, मतलब ये फेसबुक लॉन्च कर रहा है। फेसबुक तो चलो उसका नाम ही नहीं रहा, अब तो वो उसको मेटा कर दिया, ठीक है। इसका स्टूडेंट जो बिल्कुल सही आंसर है वो है, बिल्कुल सही बता रहे हैं यहाँ पर सत्यम, माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। तो दुनिया की IT की ऑलमोस्ट कह सकते हैं सबसे बड़ी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च कर दिया एक साइबर सिक्योरिटी स्किलिंग प्रोग्राम। एक लाख से ज़्यादा लोगों को ये साइबर सिक्योरिटी में ट्रेनिंग देना चाहते हैं, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। मिनिस्ट्री ऑफ पावर जो है हमारी कंट्री में, उन्होंने सेलिब्रेट करवाया है energy conservation week. Energy conservation week हमारी कंट्री में सेलिब्रेट करवाया गया आज़ादी के अमृत महोत्सव के लिए। आपको पता है आज़ादी के अमृत महोत्सव वैसे अगले साल 2022 में पंद्रह अगस्त को, ठीक है, हमारी कंट्री के 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस पूरे हो जाएंगे। ये है आज़ादी का, इस इस इवेंट को मेजरली सेलिब्रेट करने के लिए है आज़ादी का अमृत महोत्सव। इसको लॉन्च इसी साल मार्च में कर दिया गया, तो आज़ादी के अमृत महोत्सव को मार्च 2021 में लॉन्च कर दिया गया। मेन इवेंट है अगस्त 2022 में, और ये चलेगा कब तक? ये चलेगा अगस्त 2023 तक चलेगा, ठीक है, इतना बड़ा ये इवेंट होगा। तो आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंदर एनर्जी कंजर्वेशन वीक को ऑब्जर्व किया गया किन डेट्स में? Sixteen, six to twelfth December, seven to thirteen December, eight to fourteen December, ninth to fifteenth of December. बिल्कुल सही आंसर है आठ से चौदह दिसंबर के बीच में। तो एनर्जी कंजर्वेशन वीक एट से फोर्टीन दिसंबर के बीच में हमारी कंट्री में ऑब्जर्व किया गया, ठीक है। आगे चलते हैं, टेंथ क्वेश्चन। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। पूछा जा रहा है क्या है थीम ह्यूमन राइट्स डे 2021 का, ठीक है। तो 2021 में जो ह्यूमन राइट्स डे मनाया गया उसका थीम क्या था? अगर आप में से किसी को पता है डेट, किस डेट को होता है ह्यूमन राइट्स डे, तो कोशिश करो बताने की। मैं आपको ऑप्शन देता हूँ, आठ दिसंबर, नौ दिसंबर, दस दिसंबर या ग्यारह दिसंबर। इनमें से किस डेट को होता है ह्यूमन राइट्स डे? फिर क्वेश्चन ये कह रहा है कि इस साल का जो ह्यूमन राइट्स डे था उसका थीम क्या था? Recover better, stand up for human rights, equality, reducing inequalities, youth standing up for human rights, our rights, our freedom always. तो बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है सत्यम बता रहे हैं। इस बार का थीम है equality, reducing inequalities, advancing human rights. और अगर बात करें ह्यूमन राइट्स डे की तो ये होता है असल में टेंथ को, दस ऑफ दिसंबर को, ठीक है, हर साल।
इलेवेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है सोशल स्टडीज का आप लोगों के सामने। क्वेश्चन है centre for DNA fingerprinting, हमारी कंट्री में जो ऑर्गेनाइजेशन कह लो या जो भी कह लो, ये कहाँ लोकेटेड है? Bengaluru, Hyderabad, New Delhi, Mysore. The centre for DNA fingerprinting is located at Bengaluru, Hyderabad, New Delhi या फिर मैसूर। कोशिश करो अटेम्प्ट करने की, कहाँ पर बेस्ड है ये इंस्टीट्यूट, जो भी आप बोलना चाहें इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन, कहाँ बेस्ड है। इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है centre for DNA fingerprinting आपको देखने को मिलेगा तेलंगाना कैपिटल हैदराबाद, ठीक है। तो centre for DNA fingerprinting and diagnostic ये आपको मिलेगा हैदराबाद, जो कि तेलंगाना कैपिटल है। तो वो जो फॉरेंसिक्स होती है, ठीक है, उसमें ये बहुत काम में आता है। आगे चलते हैं, बारहवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है सोशल स्टडीज़ का आप लोगों के सामने। दिए गए ऑप्शन में से वो कौन सी मिसाइल है जो कि integrated guided missile programme of India का पार्ट नहीं है? तो हमारी कंट्री में काफ़ी बड़े स्केल पे डिफेंस को बढ़ावा देने के लिए इंटीग्रेटेड गाइडेड मिसाइल प्रोग्राम चलाया जाता है। दिए गए ऑप्शन में से वो कौन सी मिसाइल है जो integrated guided missile programme of India का पार्ट नहीं है? आकाश, पृथ्वी, अग्नि, ब्रह्मोस। कोशिश करो, कौन सी missile integrated guided missile programme of India का पार्ट नहीं है? आकाश, पृथ्वी, अग्नि या फिर ब्रह्मोस। इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है, वो है असल में ऑप्शन नंबर डी, ब्रह्मोस। तो जो ब्रह्मोस मिसाइल है स्टूडेंट्स, वो असल में integrated guided missile programme of India का पार्ट नहीं है, क्योंकि ब्रह्मोस को तो इंडिया और रशिया, इंडिया रशिया मिलकर बनाते हैं। तो ब्रह्मोस में ब्रह्म मतलब ब्रह्मपुत्रा नदी, मोस मतलब मुस्कावा नदी, तो दोनों कंट्रीज की नदी के नाम से ब्रह्मोस डाला गया नाम इसका, ठीक है। आगे चलते, बिल्कुल सही कोनिका, बिल्कुल सही सत्य। चलते अपने थर्टीन क्वेश्चन पे। आपको पता होगा फाइनेंस और बैंक के क्वेश्चन है कि हमारी कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है Ken Betwa interlinking of rivers project को। तो केन और बेतवा नदियाँ, ठीक है। ये जो केन बेतवा इंटरलिंकिंग और रिवर्स प्रोजेक्ट है, इसकी टोटल अमाउंट तो कुछ 45,000 करोड़ रुपीस के आसपास है, इतना पैसा लगेगा इस प्रोजेक्ट को बनाने में। पर इसमें से सेंट्रल गवर्नमेंट का हिस्सा कितना होगा? सेंट्रल गवर्नमेंट कितना पैसा दे रही है? 40,000 करोड़ के आसपास, 42,000 करोड़ के आसपास, 39,000 करोड़ के आसपास या 36,000 करोड़ के आसपास। सेंटर का शेयर कितना होगा Ken Betwa interlinking of river project के अंदर? तो इसका जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो हिस्सा होगा इस प्रोजेक्ट में वो होगा असल में कुछ 39,317 करोड़। तो 45,000 करोड़ में से कुछ 39,000 करोड़ तक तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने देना, बाकी स्टेट्स को खर्च करना पड़ेगा। बिल्कुल सत्य है, बिल्कुल सही बता रहे हो। तो एग्जैक्ट है 44,605 करोड़, इतना खर्चा आएगा इस पूरे प्रोजेक्ट को बनाने में। केन बेतवा में, केन और बेतवा के बीच में एक कैनाल बना दिया जाएगी दो नदियों को जोड़ने की, मध्य प्रदेश यूपी बॉर्डर पे काम में आएगी। इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट जो ग्रांट, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट जो खर्चा करेगी वो होगा 39,000 करोड़ के आसपास। उसमें से 36,000 करोड़ के आसपास जो पैसा है वो ग्रांट है, जो वापस नहीं करना सेंट्रल गवर्नमेंट को, और 3,000 करोड़ के आसपास जो है ये लोन है, ये पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट को वापस करना पड़ेगा स्टेट्स को, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ क्लियर है।
चलते हैं स्टूडेंट्स अपने फर्स्ट पार्ट के आखिरी क्वेश्चन पे, फोर्टीन क्वेश्चन। इसके बाद सेकंड पार्ट शुरू करेंगे। क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का। दिए गए ऑप्शन में से वो कौन सा बैंक है जिसको कि शेड्यूल बैंक का स्टेटस आरबीआई ने दे दिया है? Which of the following bank has been given the schedule bank status by the Reserve Bank of India? India Post Payment Bank, Airtel Payment Bank, Fino Payment Bank, Paytm Payment Bank. तो इनमें से वो कौन सा बैंक है जिसको कि रिसेंटली शेड्यूल, मतलब शेड्यूल बैंक मतलब एक तरह से official bank, official bank India का स्टेटस दे दिया गया। India Post Payment Bank, Airtel Payment Bank, Fino Payment Bank या पेटीएम पेमेंट बैंक। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है वो है असल में ऑप्शन नंबर डी। तो पेटीएम पेमेंट्स बैंक को recently schedule bank of India का स्टेटस दे दिया गया है by Reserve Bank of India. तो Paytm Payment Bank receive schedule bank status from Reserve Bank of India. तो आप देख सकते हो हमारी कंट्री में बैंकों को जो वेरियस स्टेटस दिए जाते हैं। तो Reserve Bank of India central authority है, उसके अंदर आते हैं शेड्यूल बैंक्स जिसमें कमर्शियल और कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं। कोऑपरेटिव का मेन काम होता है सोसाइटी की मदद करना, थोड़ा लोगों की मदद करना। कमर्शियल होते हैं मेजरली पैसा कमाने के लिए होते हैं। इसमें फॉरेन बैंक आ जाते हैं, इसमें पब्लिक सेक्टर बैंक्स आते हैं, इसमें प्राइवेट सेक्टर बैंक्स आते हैं और इसमें रूरल बैंक्स आते हैं। फॉरेन बैंक जैसे एच एस बी सी एक फॉरेन बैंक है, वो वैसे सिंगापुर बेस्ड है। पब्लिक सेक्टर बैंक जैसे S B I, P N B, private sector bank जैसे H D F C, Yes Bank, ठीक है। ये सारी कैटेगरीज होती है हमारी कंट्री के बैंकिंग स्ट्रक्चर के अंदर। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ चुकी है। आगे चलते हैं सेकेंड पार्ट। पहला क्वेश्चन स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने। वर्ल्ड ब्लड डोनर डे हर साल ऑब्जर्व किया था किस डेट को? Fourteen of June, ninth of May, third of August या टेंथ ऑफ जुलाई। कोशिश करो। वर्ल्ड ब्लड डोनर डे हर साल किस डेट को हम लोग ऑब्जर्व करते हैं? Fourteen of June, ninth of May, third of August या फिर टेंथ ऑफ जुलाई। इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर आता है वर्ल्ड ब्लड डोनर डे हर साल होता है फोर्टीन ऑफ जून को। तो इस दिन की एक सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस ये है कि अवेयरनेस फैलाई जा सके, ज़्यादा से लोगों को मोटिवेट किया सके ब्लड डोनेट करने के लिए, क्योंकि जितनी ब्लड डोनेशन के थ्रू हम सप्लाई दे पाते हैं डिमांड उससे कहीं ज़्यादा है। तो डिमांड बहुत ज़्यादा इस वजह से आप देखते होगे कभी मैसेज आते हैं कि इस हॉस्पिटल में ज़रूरत है इस ब्लड ग्रुप की, यहाँ एकदम से ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि हमारी स्टोरेज इतनी अच्छी नहीं है। सेकेंड स्टैटिक अफेयर्स का क्वेश्चन, क्वेश्चन है हुबली एयरपोर्ट आपको हमारी कंट्री की कौन सी स्टेट में देखने को मिलेगा? Hubli airport is in which state of our country? Karnataka, Orissa, Goa, Kerala. इनमें से किस स्टेट में आपको हुबली एयरपोर्ट देखने को मिलता है? तो स्टूडेंट्स आपने शायद सुना, जगह का नाम सुना होगा हुबली, ये आपको मिलती है in the Indian state of Karnataka. बिल्कुल सही कोनी का, कर्नाटका में आपको मिलती है हुबली और वहीं पर है हुबली एयरपोर्ट। ये आप देख सकते हैं एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का साइन होता है ये वाला, ठीक है, ट्रायंगल टाइप होता है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का। बिल्कुल सही कोनिका, बिल्कुल सही सत्यम। तो हुबली एयरपोर्ट स्टूडेंट्स कहाँ मिलेगा आपको? In the state of Karnataka. आगे चलते हैं।
थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। भारती एयरटेल, जो आपको पता है एयरटेल जो आप कंपनी सुनते हो उसकी पेरेंट कंपनी है भारती एयरटेल, इन्होंने किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ पार्टनरशिप करी है Airtel India startup innovation challenge को लॉन्च करने के लिए? इसके थ्रू हम चाहते हैं कि हमारी कंट्री में फाइव जी और इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो होता है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स जिसमें जैसे एक ही जगह से आप बड़ा कुछ कर सकते हो, पेमेंट, शॉपिंग, सब कुछ ही, ठीक है। तो फाइव जी और इंटरनेट ऑफ थिंग्स में नए नए सोल्यूशंस लेके आया जा सके, नए नए स्टार्टअप्स अपने आप को इन्वॉल्व कर सके इन चीज़ों में। तो इसको एक इनोवेशन चैलेंज की तरह लॉन्च किया है Airtel India startup innovation challenge की तरह। भारती एयरटेल ने पार्टनरशिप करी है इस इनोवेटिव चैलेंज के लिए किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ? NITI Aayog, Invest India, National Development Council या फिर कॉमन सर्विस सेंटर। इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है भारती एयरटेल ने पार्टनरशिप करी है with Invest India. Invest India क्या स्टूडेंट्स? हमारी कंट्री में इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए, बाहर से एफडीआई लेके आने के लिए एक बहुत बड़ा कैंपेन है इन्वेस्ट इंडिया, उसके साथ यहाँ पर पार्टनरशिप करी है भारती एयरटेल ने, ठीक है। तो Airtel Invest India launch innovation challenge for startups to develop solution in five G, IoT होता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ठीक है, बिल्कुल सही। आगे चलते हैं, चौथा क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। इंडिया ने 41 मेडल जीते fourth Asian youth para games 2021 में। ये चौथी एशियन यूथ पैरा गेम्स असल में रखी कहाँ गई? मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर में, उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद में, यूएई के शहर दुबई में, बहरीन के शहर रिफा में। कोशिश करो। India has won 41 medals at the fourth Asian youth para games 2021। ये हुआ कहाँ पर? तो स्टूडेंट्स इसका बिल्कुल सही आंसर है, जो इवेंट था इसको रखा गया था बहरीन के एक शहर रिफा में, ठीक है, बिल्कुल सही सत्यम। तो India won 41 medals at Asian youth para games 2021, इसको बहरीन में रखा गया था। वैसे बहरीन की कैपिटल मनामा होती है। आगे चलते हैं, पांचवा क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। रिसेंटली हैदरपुर वेटलैंड बड़ा न्यूज़ में था क्योंकि इसको हमारी कंट्री का फोर्टी सेवेंथ रामसर साइट अनाउंस कर दिया गया। ये जो रामसर नाम है ना, ये जुड़ा हुआ है रामसर कन्वेंशन से। ये दुनिया में एक कन्वेंशन चलती है रामसर, जिसमें हम लोग वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट करते हैं, वेटलैंड्स को। और ये रामसर का मतलब एक शहर है जो ईरान में है रामसर, जहाँ साइन किया गया था इस कन्वेंशन को। तो हैदरपुर वेटलैंड हमारी कंट्री का फोर्टी सेवेंथ रामसर साइट अनाउंस हुआ है। हैदरपुर वेटलैंड को किस रिवर बेसिन से पानी की सप्लाई आ रही है? क्या ब्रह्मपुत्र रिवर बेसिन से आ रही है, इंडस से, गोदावरी से, गंगा से? Which river basin is associated with the Haiderpur wetland? इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है वो है असल में ऑप्शन डी गंगा, ठीक है। ये आपको यूपी मिलेगा, दिल्ली से कुछ डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी पे हैदरपुर वेटलैंड। तो आप देख सकते हो हैदरपुर वेटलैंड उत्तर प्रदेश में है और फोर्टी सेवन्थ रामसर साइट हमारी कंट्री की, ठीक है। आगे चलते हैं, छठवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। तो वो कौन सी स्टेट है इसने टॉप किया है ninth edition of India skill report 2022। तो रिसेंटली इंडिया स्किल रिपोर्ट को जारी किया गया था, इसको टॉप करने वाली स्टेट कौन सी है? उत्तराखंड, असम, मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र?
तो ये जो स्किल रिपोर्ट है इसको टॉप करने वाली जो स्टेट है उसका असल में नाम क्या है? Option number D, Maharashtra. तो ninth edition of India skill report 2022 इसको रिलीज़ किया वी बॉक्स ने, महाराष्ट्र ने इसको टॉप किया था। और उसके अलावा यूपी और केरला, ये तीन स्टेट्स हैं जो कि स्किल्स में सबसे आगे रही, ठीक है। आगे चलते हैं, सातवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। वो इंडिया का कौन सी स्टेट है जिसने रिसेंटली बर्ड फ्लू के केसेस रिपोर्ट किए हैं और 12,000 से ज़्यादा डक्स को कल कर दिया। कल मतलब एक तरह से जब बहुत बड़े स्केल पे बर्ड्स को मारा जाता है ताकि वो और आगे बर्ड फ्लू ना फैला दे। क्या ये जो इंसिडेंट हुआ ये हुआ है बिहार स्टेट में, असम में, केरला में, तमिलनाडु में। Which Indian state has recently reported bird flu cases and culled over 12,000 ducks? इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है केरला। और बर्ड फ्लू के केसेस बहुत ही रेयरली पर इंसानों में भी देखे गए हैं दुनिया में, हिस्ट्री में बहुत कम, बहुत ही ज़्यादा कम, इससे थोड़ा दुनिया डरती भी ज़्यादा, ठीक है। तो bird flu in Kerala, 12,000 ducks were culled in Kerala, ये डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखा हुआ, ठीक है। आगे चलते हैं, आठवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। तो हमारी कंट्री में इंडियंस ने गूगल पे क्या चीज़ कितनी सर्च करी 2021 में, उसका डाटा रिलीज हुआ है। जिस इंसान के बारे में सबसे ज़्यादा सर्च किया गया इंडियंस के द्वारा, उस, उस इंसान का नाम क्या था? Neeraj Chopra, Elon Musk, PV Sindhu, Mirabai Chanu. कोशिश करो तो वो कौन से इंडियन है जिनके बारे में सबसे ज़्यादा सर्च किया इंडियंस ने 2021 में? अ, Neeraj Chopra, Elon Musk, PV Sindhu या मीराबाई चानू। इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर सत्यम बता रहे हैं। असल में गोल्ड मेडलिस्ट ओलंपिक्स के नीरज चोपड़ा, इनके बारे में सबसे ज़्यादा सर्च किया इंडियंस ने गूगल पे। अगर आपको बाकी की लिस्ट दिखाऊं तो नीरज चोपड़ा, फिर यहाँ पर थे आर्यन खान, उनके बाद थे शहनाज गिल, फिर राज कुंद्रा, उसके बाद इलॉन मस्क। इन लोगों के बारे में सबसे ज़्यादा सर्च किया इंडियंस ने 2021 में, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन है दुनिया का सबसे वैल्यूएबल एडटेक कंपनी कौन सी है 2021 के हिसाब से? एडटेक होता है एजुटेक, एजुकेशन टेक्नोलॉजी। जैसे जब आप एजुकेशन और टेक्नोलॉजी को साथ में लेको, लेके चलो तो एडटेक बन जाता है, ठीक है। तो दुनिया की सबसे वैल्यूएबल एडटेक कंपनी कौन सी है? डुओलिंगो, बायजूस, ट्राइबल लर्निंग, कोर्सेरा। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है सबसे वैल्यूएबल एडुटेक कंपनी दुनिया की जो है उसका असल में नाम है ऑप्शन नंबर बी, बायजूस। तो इंडिया की सबसे वैल्यूएबल एडुटेक कंपनी बायजूस ही दुनिया की सबसे वैल्यूएबल एडुटेक कंपनी है, ठीक है। तो बायजूस की मार्केट कैपिटलाइजेशन मतलब ये वो, वो होता है इतना कितना पैसा इन्वेस्टर्स ने लगाया हुआ है बायजूस में। तो 18 बिलियन डॉलर इतना पैसा तो लोगों ने ही इन्वेस्ट करके रखा हुआ है बायजूस में। सोचो एक बिलियन डॉलर कुछ 7,400 करोड़ रुपए के आसपास होता है, कितनी बड़ी अमाउंट होगी। बिल्कुल सही सत्यम, बिल्कुल सही कुनिका। आगे चलते हैं, टेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा current affairs कैटेगरी का। आपने एक ऑर्गेनाइजेशन में सुना होगा सार्क, ये होता है South Asian Association for Regional Cooperation. SAARC का चार्टर अडॉप्ट किया गया था एट्थ ऑफ दिसंबर 1985 को, मतलब तब बनाया गया था सार्क को। सार्क के चार्टर को अडॉप्ट किस शहर में किया गया था? न्यू दिल्ली, ढाका, काठमांडू, कोलंबो। मतलब SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation बना का किस शहर में था? न्यू दिल्ली, ढाका, काठमांडू, कोलंबो। इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है सार्क बनाया गया था in the city of Dhaka, Bangladesh की कैपिटल ढाका में बनाया गया था सार्क। पर जो सार्क के हेडक्वार्टर्स है अब वो ढाका में नहीं है, वो है काठमांडू में, आपको पता होना चाहिए। तो चाहे बनाया तो गया था ढाका में, हेडक्वार्टर्स काठमांडू में, ठीक है। तो South Asian Association for Regional Cooperation found किया गया था ढाका बांग्लादेश में, हेडक्वार्टर्स है काठमांडू नेपाल में। और तो मुझे लगता है हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट कुछ यहाँ पर है, बिल्कुल सही। चलते हैं अपने ग्यारहवें क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन है सोशल स्टडीज़ का। हमारी कंट्री का जो नॉर्थ ईस्ट है, जिसमें वो सात स्टेट्स अरुणाचल प्रदेश, असम वगैरह आ जाती हैं, तो नॉर्थ ईस्ट रीजन जो इंडिया का, वो अर्थक्वेक रिस्क जोन मैप पे कौन से जोन में आता है? Zone one, zone three, zone four, zone five. वैसे जोन वन अब होता ही नहीं, जोन टू ही होता है सीधे। तो नॉर्थ ईस्ट रीजन जो है इंडिया का, वो अर्थक्वेक रिस्क जोन में कौन से जोन में आता है? जोन फाइव में सबसे ज़्यादा चांसेस है अर्थक्वेक आने के, जोन टू में सबसे कम। तो सारा ही जो स्टूडेंट्स हमारा नॉर्थ ईस्ट है वो असल में आता है जोन फाइव में, मतलब रिस्क बहुत ज़्यादा है। आप देख सकते हो इस एरिया में जितना भी आपको रेड में दिख रहा है वो सारा जोन फाइव है, जहाँ सबसे ज़्यादा चांसेस है अर्थक्वेक आने के। जोन टू में सबसे कम चांसेस है अर्थक्वेक आने के, तो आप देख सकते हो इन सब जगहों पे बहुत कम चांसेस है अर्थक्वेक आने के। येलो में जोन थ्री है, वो भी काफ़ी बड़े स्केल में फैला हुआ है। जोन फोर है, कुछ कुछ जगहों पे आपको जोन फोर दिख रहा है, जैसे दिल्ली जोन फोर में आता है, और zone five Kutch, north east, फिर ये हिमालय तो ऑलमोस्ट सारा ही जोन फाइव में। ये अगर आपको वाइट में दिख रहा है तो ये नेपाल है इसलिए वाइट में दिख रहा है, नहीं तो अगर नेपाल को भी हम काउंट करें वो भी सारा लाल ही है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा चांसेस यहाँ पर अर्थक्वेक आने के, क्योंकि टेक्टोनिक मूवमेंट आज भी बहुत ज़्यादा है इस पूरे एरिया में, ठीक है। ठीक है, बारहवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है सोशल स्टडीज़ का आप लोगों के सामने। वो कौन सी स्टेट है हमारी कंट्री की जहाँ पर रोड डेंसिटी सबसे ज़्यादा है? जैसे एक ये स्टेट होगी बहुत बड़ी, यहाँ मान लो एक सड़क ऐसे, एक, ठीक है, इतनी सड़क है यहाँ पर, तो लेंथ ऑफ रोड्स काफ़ी ज़्यादा, एक स्टेट ऐसी है, पर उस स्टेट में सड़कें है तो कम है, लेंथ ऑफ रोड तो कम है, पर बहुत ज़्यादा सड़कें, डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। तो डेंसिटी के हिसाब से, रोड डेंसिटी के हिसाब से कौन सी स्टेट सबसे आगे? इसका बिल्कुल जो सही आंसर है वो है असल में ऑप्शन बी, केरला, ठीक है। तो आ, हमारी कंट्री में जो केरला है उसकी रोड डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, सेकंड पे त्रिपुरा की रोड डेंसिटी सबसे ज़्यादा, ठीक है, बिल्कुल सही सत्य है, बिल्कुल सही। चलते हैं अपने थर्टीन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का। वो कौन सी सिचुएशन है जहाँ पर रिसेशन के साथ साथ इन्फ्लेशन भी बहुत ज़्यादा है, तो कंट्री में ग्रोथ हो नहीं रही है, कंट्री की ग्रोथ रुकी हुई है और महंगाई भी बढ़ती जा रही है।
सॉरी, क्या इसको बुलाते हैं stagflation, open inflation, hyper inflation, markup inflation. Dash is a situation where recession is accompanied by a high rate of inflation. तो महंगाई भी है और चीज़ों के दाम भी बहुत ज़्यादा है। क्या ये स्टैगफ्लेशन होता है, ओपन इन्फ्लेशन होता है, हाइपर इन्फ्लेशन होता है या फिर मार्कअप इन्फ्लेशन होता है? इसको स्टूडेंट्स हम लोग बुलाते हैं असल में स्टैगफ्लेशन। इसमें एक और चीज़ ऐड हो जाती है, वो होती है ग्रोथ हो नहीं रही है, महंगाई बहुत ज़्यादा है और अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा है। ये सबसे ख़राब चीज़ है जो एक इकोनॉमी के साथ हो सकती है, इसको हम बुलाते हैं स्टैगफ्लेशन। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो सेकंड पार्ट का लास्ट क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज जो एन बी एफ सीज होती है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशंस, ये ज़्यादातर हाउसिंग लोन्स वगैरह देती है, जैसे डी एच एफ एल, ये सब आपने सुना होगा। इसका रेगुलेटर कौन होता है हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज का? National housing board, reserve bank of India, finance ministry of finance, securities and exchange board of India. कोशिश करो, who is the regulator of housing finance companies. तो स्टूडेंट्स आपको लगेगा शायद नेशनल हाउसिंग बोर्ड इसका आंसर होता है, पर नहीं, एन बी एफ सी का रेगुलेटर भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही होता है। जैसे बैंकिंग का रेगुलेटर आर बी आई, एन बी एफ सी का भी आर बी आई। ठीक है, तो स्टूडेंट्स हमारे दो पार्ट हुए यहाँ खत्म, बस टोटल चार ही पार्ट करने हैं, तो एक छोटा सा ब्रेक रखते हैं, ब्रेक के बाद बाकी के दो पार्ट करते हैं। कोशिश करो कि थोड़ा स्क्रीन से दूर रहो, थोड़ी आंखों को रेस्ट दो, ताकि दो तीन दो तीन मिनट का ब्रेक रखेंगे, ज़्यादा लंबा नहीं, ताकि ब्रेक के बाद जब हम वापस से शुरू करें, अभी फिफ्टी परसेंट क्लास हुई है, जब ब्रेक के बाद हम वापस शुरू करें तो आप बहुत अच्छे से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट, तो मैं कुछ नहीं कर रहा, बस अपने लैपटॉप की स्क्रीन नीचे कर रहा हूँ ताकि दो तीन मिनट का आपको ब्रेक मिल जाए, मुझे मिल जाए और इसको कंटिन्यू करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स।
आप सुनाओ भाई, हो गया पॉडकास्ट? किसका दिया आज? हाँ। अच्छा। हो गए फ्री? मैं कहा फ्री हो गए? मैंने कहा फ्री हो गए फ्री? और वो काम? मैं भी नहीं जा पाया आज। हाँ। मैं ये बोल रहा था आज वो थोड़ा सा वेट वेट ट्रेनिंग करें। नहीं गेड़ी गुड़ी मारनी है, ऐसे ही बैठना है थोड़ी देर। मैं कहा गेड़ी गुड़ी मारनी है, बैठना है थोड़ी देर। हाँ हाँ, मैं जी नौ नौ पाँच दस तक फ्री होता हूँ। बस ठीक है, मैं फ्री होता हूँ नौ नौ बीस तक मैं चल पड़ूँगा। क्या खाओगे? मैं भी ऐसे ही कुछ खाऊँगा। मैं भी मैंने कहा ऐसा ही कुछ खा लूँगा। बस हाँ, ऐसे ही कुछ खा लेंगे, आधा आधा खा लेंगे। मैं साढ़े नौ तक घर आ जाऊँगा। ओके। अच्छा हाँ, ठीक है।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो आई होप ये जो एक छोटा सा ब्रेक हमने लिया ये आपके लिए यूज़फुल था। कंटिन्यू करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हमने दो पार्ट कर लिए ख़त्म। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने पार्ट थ्री पे। एक बार मैं देखूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हमने ठीक है, तो बिल्कुल ऑडियो वीडियो ठीक आ रही है। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स, थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं ताकि मैं आपको नौ बजे से पहले फ्री कर दूं। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो थर्ड पार्ट का पहला क्वेश्चन स्टार्टिंग अफेयर्स का। United World Wrestling international governing body होती है रेसलिंग की। तो रेसलिंग के जो दुनिया भर में इवेंट्स है उसकी गवर्निंग बॉडी होती है यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, यूनाइटेड स्टेट्स या Switzerland. The United World Wrestling is based in which country? कहाँ होते हैं इसके headquarters? Australia, Germany, United States या स्विट्जरलैंड। इसका बिल्कुल सही आंसर है, इसके हेडक्वार्टर्स आपको देखने को मिलेंगे स्विट्जरलैंड। ठीक है, United World Wrestling headquarter Switzerland, बनाया गया था इसको 1912 में। और तो नहीं लगता हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट कुछ है। तो आप जब भी देखोगे किसी भी जगह अगर रेसलिंग के इवेंट्स हो रहे हैं तो इसका लोगो जरूर लगा होगा यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग का। ठीक है, चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, दुनिया में कंट्री है सिप्रस, ये यूरोपियन कंट्री है सिप्रस, इसकी कैपिटल क्या है? Nicosia, Zagreb, Havana, Moroni. What is the capital of Cyprus? इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर होता है निकोसिया। अगर आप देखो ये टर्की के नीचे है, छोटी सी कंट्री है सिप्रस, इसकी कैपिटल होती है निकोसिया। करेंसी लोग यूज करते हैं यूरो और कॉन्टिनेंट आता है यूरोप। ये असल में यूरोप मतलब ऐसा है कि ये तो एशिया है सारा, ये एशिया है, पर ये जो सी है तो इस मेडिटेरेनियन सी वाला जो एरिया है इसको यूरोप ही काउंट कर लेते हैं। ठीक है, तो ये सिप्रस जो है यूरोप में आ जाता है। नीचे ये जो है ये अफ्रीका है, ये अफ्रीका है, ये एशिया है, ये एशिया है, ये सारा एशिया है। ठीक है, ये एशिया है, ये यूरोप है, ये यहाँ ऊपर यूरोप है और ये भी यूरोप है। ठीक है, आगे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। मिस यूनिवर्स 2021 असल में किनको अनाउंस किया गया? हरनाज संधू, अलालिला लाली मसवाने, नादिया फरनाजा या वेलेरिया मरिया। ठीक है, तो इनमें से मिस यूनिवर्स 2021 किनको अनाउंस किया गया? इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है, आपने बिल्कुल इनके बारे में सुन लिया होगा, काफ़ी अब तो ये बहुत फेमस हो गया, इनका नाम है हरनाज संधू। तो इंडिया से अब तक थर्ड, थर्ड वुमेन जो मिस यूनिवर्स बनाएगी। ठीक है, बिल्कुल सही सत्य है। तो पहले थे, चलो वैसे इसके ऊपर एक और क्वेश्चन है, वहाँ बताता हूँ आपको। तो हरनाज संधू जिनकी अभी सिर्फ 21 साल की उम्र है, चंडीगढ़ से आते हैं, जिस सिटी से मैं बिलोंग करता हूँ। ठीक है, तो ये बन चुके हैं मिस यूनिवर्स 2021। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि जैसे 2021 में एक मिस यूनिवर्स इंडिया से बन गए, आखिरी बार ऐसा कब हुआ था कि इंडिया से एक मिस यूनिवर्स बने थे? 2001, 2000, 1999, 1994। Which year did an Indian last win Miss Universe? तो आखिरी बार ऐसा कब हुआ था? तो स्टूडेंट्स आखिरी बार इंडियन जो मिस यूनिवर्स बने थे वो हुआ था इन दी ईयर 2000, जब हरनाज संधू का जन्म हुआ था उसी साल, ठीक है। और वो थे लारा दत्ता, ठीक है, लारा दत्ता। और सुष्मिता सेन उनसे पहले सबसे पहले इंडियन बने थे वो थे 1994 में, सुष्मिता सेन, ठीक है, वो उस साल वो बने थे मिस यूनिवर्स। आगे चलते बिल्कुल सही सत्य। तो Harnaaz Sandhu becomes third Indian to win Miss Universe, Sushmita Sen और लारा दत्ता के बाद तीसरा टाइटल है। चलते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। फॉर्मूला वन वर्ल्ड चैंपियनशिप 2021 खत्म होगी, तो फॉर्मूला वन का 2021 का सीजन खत्म हो चुका है। कौन बना है चैंपियन 2021 का? Carlos Sainz, Fernando Alonso, Max Verstappen, Lewis Hamilton. तो 2021 में फॉर्मूला वन का वर्ल्ड चैंपियन कौन इंसान है? Carlos Sainz, Fernando Alonso, Max Verstappen, Lewis Hamilton. इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है 2021 के जो वर्ल्ड चैंपियन उनका नाम है मैक्स वर्स्टैपन, ठीक है। तो मैक्स वर्स्टैपन है ये रेड बुल की तरफ से रेस करते हैं। बहुत ही टफ कंपटीशन था मैक्स वर्स्टैपन लुइस हैमिल्टन के बीच में। लास्ट रेस के भी लास्ट लैप के लास्ट पार्ट में जाके पता चला, मतलब पता क्या चला इन्होंने ओवरटेक कर लिया लुइस हैमिल्टन को। उसमें भी बड़ी कंट्रोवर्सी हुई कि गलत ऐसा ही है। दोनों ही चैंपियन है वैसे तो, लुइस हैमिल्टन तो सात बार के वर्ल्ड चैंपियन है, मैक्स वर्स्टैपन पहली बार वर्ल्ड चैंपियन बने। दोनों ही बहुत अच्छे ड्राइवर है, पर फाइनली मैक्स वर्स्टैपन बने वर्ल्ड चैंपियन 2021 के, ठीक है। आगे चलते छठवां क्वेश्चन है कि काशी विश्वनाथ कॉरिडोर को इनॉग्रेट किया गया है रिसेंटली हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। किस शहर में इनॉग्रेशन की गई? Ayodhya, Varanasi, Ahmedabad, Bhopal. Kashi Vishwanath corridor has been recently inaugurated in which city? Ayodhya, Varanasi, Ahmedabad या फिर भोपाल। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, वाराणसी। तो यूपी के वाराणसी में आपको जो काशी विश्वनाथ कॉरिडोर वहां पर मिलेगा। असल में जो काशी विश्वनाथ मंदिर है ना, उससे थोड़ी सी दूरी पे है गंगा घाट। तो यहाँ पर ये पूरा जो एरिया था बहुत ही कंजस्टेड था, छोटी छोटी गलियां थी। यहाँ से एक रास्ता बनाया जा रहा है गंगा घाट से काशी विश्वनाथ मंदिर तक, यही है काशी विश्वनाथ कॉरिडोर, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया phase one of Kashi Vishwanath corridor UP के वाराणसी में। आगे चलते सातवां क्वेश्चन है हमारा current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। दिए गए ऑप्शन में से वो कौन सी कंट्री है जहां के प्रेजेंट कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव आए, ठीक है। आ, कुछ दुनिया की कंट्रीज में ओमिक्रॉन बहुत ज़्यादा फैल रहा है, काफ़ी ख़राब तरीके से फैल रहा है। इंडिया में तो हम कह सकते हैं अभी तक ऐसा हमको कोई साइन देखने को नहीं मिला कि बहुत ज़्यादा फैल रहा है, पर हाँ कुछ कंट्रीज़ में यूके वगैरह में और अफ्रीकन कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा ओमिक्रॉन के केसेस देखे जा रहे हैं। इनमें से वो कौन सी कंट्री है जहाँ के प्रेजेंट ही कोविड पॉजिटिव हो गए? South Africa, Tanzania, Zimbabwe, Namibia, इन चारों ही कंट्रीज़ में ओमिक्रॉन के केसेस काफ़ी ज़्यादा है।
क्वेश्चन का सही आंसर है option number A South Africa. तो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट सारा रामाफोसा, इन्होंने ही सबसे पहले अनाउंसमेंट की थी कि इनकी कंट्री में केसेस देखे गए एक नए वेरिएंट के, इन्होंने ओमिक्रॉन वेरिएंट के बारे में बताया था। तो इनको ये रिसेंटली पॉजिटिव रिपोर्ट हुए जो कि प्रेसिडेंट है साउथ अफ्रीका। ठीक है, आगे चलते हैं। आठवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। वो कौन सी कंट्री है जिसको चेयरमैनशिप मिल चुकी है? किसकी चेयरमैनशिप मिल चुकी है? Council of regional anti terror structure of SCO, Shanghai cooperation organisation. तो एससीओ आरएटीएस की चेयरमैनशिप रिसेंटली किस कंट्री को मिली है? इस कंट्री को काफ़ी सारे काम दिए जाते हैं जिसमें एक तरह से आ, मतलब हो कहने को तो एंटी टेररिस्ट बहुत कुछ है यहाँ पर, पर अब चलो एससीओ में आपको पता है इंडिया भी है, चाइना भी है, जहाँ इंडिया और चाइना एक साथ आ जाए वो तो इतना एक्टिवली ग्रुप काम कर ही नहीं सकता, या तो इंडिया को छोड़ना पड़ेगा एससीओ। जैसे ब्रिक्स है, ब्रिक्स में भी इंडिया और चाइना साथ में, तो जब दोनों कंट्रीज़ के रिलेशन इतने अच्छे नहीं है तो फिर कैसे काम हो पाएगा। तो कहने को तो इंडिया को वैसे ही मिली है R A T S S C O, पर इसका ज़्यादा कुछ मतलब है नहीं है, इंडिया को मिली है, ठीक है। तो India assume the chairmanship of council of R A T S S C O और एक साल के लिए जो चेयरमैनशिप है इंडिया के पास आ चुकी है, ठीक है। आगे चलते हैं। नौवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का, पूछा जा रहा है क्या है रैंक इंडिया का in the world talent ranking report 2021, इसको जारी किया है आईएमडी वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव सेंटर। तो टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट जारी हुई है, इसमें इंडिया का रैंक है, इसको टॉप किया था स्विट्जरलैंड ने। क्या इंडिया का रैंक है forty second, fifty third, fifty six या सिक्सटी सिक्स? तो इस टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट में इंडिया का जो स्टूडेंट्स रैंक है वो है असल में option number C fifty six rank, ठीक है। तो world talent ranking report 2021 India ranked 56, ठीक है। टॉप किसने किया है? स्विट्जरलैंड ने। आगे चलते हैं। दसवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। आपने सुना होगा यूनिसेफ के बारे में। यूनिसेफ वैसे तो या तो यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड बुला लो या United Nation International Children Emergency Fund, ठीक है। तो यूनिसेफ के रिसेंटली नए हेड बनाए गए, नए इनके प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए, उनका नाम क्या है? क्या इनका नाम है Catherine Russell, Audrey Azoulay, Henrietta H Fore, Rafael Grossi? Who among the following has been appointed as the head of UNICEF? UNICEF के नए जो हेड है उनका नाम क्या है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है, यूनिसेफ के नए हेड का नाम है कैथरीन रसल। तो ये एडवाइजर है, कैथरीन रसल एडवाइजर रह चुके हैं जो बाइडन के, और उनको यूनिसेफ का नया डायरेक्टर बना दिया गया है। United Nation International Children Emergency Fund, इसके हेडक्वार्टर्स है न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में, और इसको बनाया गया था 1946, ठीक है। आगे चलते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन सोशल स्टडीज का आप लोगों के सामने। फिकी, फिकी होता है federation of Indian chambers of commerce and industries. FICCI के को बनाया गया था किस साल में? When was the federation of Indian chambers of commerce and industries formed? 1923 में, 1925 में, 1927 में, 1930 में, इनमें से किस साल, किस साल फिक्की को बनाया गया था? Federation of Indian chambers of commerce and industry. तो स्टूडेंट्स फिक्की, जिसके बारे में आपको आज से कुछ टाइम पहले बताया था ना कि नए प्रेसिडेंट भी बने फिक्की के, संजीव मेहता उनका नाम है। ये एक बहुत बड़ी ट्रेड एसोसिएशन है और इसको बनाया गया था 1927, 1927 में। महात्मा गांधी जी के एडवाइस पे बनाया गया था फिक्की को, ताकि इंडिया की जो इंडस्ट्रीज है वो एक साथ आ सके। फाउंडेड 1927 और हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली। आगे चलते हैं, बारहवां क्वेश्चन। क्वेश्चन है सोशल स्टडीज का आप लोगों के सामने। वो कौन सी नदी है जो ग्रेट डेजर्ट ऑफ इंडिया, मतलब थार डेजर्ट की बात की जा रही है, थार डेजर्ट में ही खत्म हो जाती है। मतलब वैसे तो नदियाँ जो होती हैं वो पहुँचती हैं एक कोई कोस्ट लाइन तक, पर ये जो नदी है कोस्ट लाइन तक पहुँच ही नहीं पाती, थार में ही खत्म हो जाती है और इसमें फ्लो भी पानी का कोई बहुत ज़्यादा नहीं होता। क्या ये नदी का नाम है? Sutlej, Beas, Ravi, Luni. Which river integrates into the great desert of India? तो थोड़े आप ऑप्शंस और अच्छे से बनते तो शायद आपको थोड़ा मुश्किल लगता है इसका आंसर। ये तो चलो आसान हो गया काफ़ी। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है लूनी नदी। मैं आपको दिखाता हूँ, एक मैप देखो तो ये रही लूनी नदी। आप देखो ये किसी कोस्ट तक पहुँच ही नहीं, यहीं खत्म हो जाती है लूनी नदी, ठीक है। तो हर एक नदी कोई ना कोई कोस्ट तक पहुँचती है, यहाँ पर किसी कोस्ट तक पहुँच ही नहीं पाती। आगे चलते हैं, थर्टींथ क्वेश्चन। क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का। आपसे पूछा जा रहा है वो बैंक, वो बैंक जिनकी सिर्फ डिजिटल प्रेजेंस होती है और कोई फिजिकल प्रेजेंस नहीं होती, वो कौन से बैंक्स होते हैं? Islamic bank, neo bank, Jio bank, global bank. Banks with only a digital presence and no physical branches is known as Islamic bank, neo bank, Jio bank या ग्लोबल बैंक। तो अब इसका मतलब ये है कि जैसे आ, ये बैंक्स अपनी प्रॉपर ब्रांचेस वगैरह बन, बनाते हैं, जो भी है इनका सब कुछ ऑनलाइन होता है, ठीक है। और मेरे हिसाब से आगे जाके ऐसे ही बैंक्स ज़्यादा चलेंगे, क्योंकि अब आपको बार बार ऐसे बैंक की ब्रांचेस में जाने की ज़रूरत तो है नहीं, सब कुछ ऑनलाइन हो जाता है। तो इस तरह के बैंक बैंक्स को क्या बुलाया जाता है? ये होते हैं स्टूडेंट्स नियो बैंक, ठीक है। तो neo banks can be defined as digital banks that have no physical branches, ठीक है। तो इनकी फिजिकल ब्रांचेस नहीं होती, जो भी है सब कुछ इनका डिजिटल ही चलता है, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो थर्ड पार्ट का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, बस इसके बाद एक आखिरी पार्ट है, फोर्थ पार्ट, लास्ट चौदह क्वेश्चन है इसके बाद। थर्ड का आखिरी क्वेश्चन है कंपनी जो कि एनबीएफसी, ठीक है, देखो क्वेश्चन है, a company will not be called an NBFC if its principal business is of. इनमें से किस सेक्टर में अगर एक कंपनी काम कर रही है तो हम उसको एनबीएफसी नहीं बुला सकते। एनबीएफसी होता है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन। अब एनबीएफसी वैसे क्या होता है, इंडिया में बैंक्स तो बहुत ही कम है, बैंक्स को तो ज़्यादा परमिशन नहीं मिलती, पर बहुत सारी कंपनीज होती है जो ये लोन वगैरह का काम करना चाहती है, तो वो बैंक तो नहीं उनको डिक्लेयर कर सकते, वो एनबीएफसी बन जाती है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन। मतलब काम आपका बैंकिंग फाइनेंस से जुड़ा होगा पर आप एक बैंक नहीं होगे, ठीक है। तो एनबीएफसी काफ़ी सारी हैं, इनमें से किस सेक्टर के साथ अगर आप जुड़े हो तो आप एक एनबीएफसी नहीं हो सकते। देखो अगर आप इंश्योरेंस के साथ जुड़े आप एनबीएफसी बिल्कुल हो सकते हो, चिट बिजनेस में भी हो सकते हो, सहारा बड़े स्केल स्केल पे चिट बिजनेस करता था, लोन्स एंड एडवांसेस में भी आप एनबीएफसी हो सकते हैं, पर एग्रीकल्चर में अगर आप जुड़े हुए हो तो आप एक एनबीएफसी कभी भी नहीं हो सकते, ठीक है। तो इसका बिल्कुल सही आंसर है एग्रीकल्चर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसके साथ हमारा थर्ड पार्ट भी हुआ खत्म। आज का हमारा लास्ट पार्ट, फोर्थ पार्ट, बस चार ही पार्ट थे स्टूडेंट्स आज की क्लास के। आखिरी चौदह क्वेश्चन है, जल्दी से इनको खत्म करते हैं। पहला क्वेश्चन स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने, क्विट इंडिया डे, हर साल क्विट इंडिया डे को मनाया जाता है किस डेट को? Ninth of September, seventh of July, eighth of August, tenth of May. Quit India Day is held every year on which date? Ninth of September, seventh of July, eighth of August या फिर टेंथ ऑफ मई। स्टूडेंट्स जो क्विट इंडिया डे है ना, इसको हर साल हम लोग मनाते हैं आठ अगस्त को। आठ अगस्त को होता है क्विट इंडिया डे। इसके पीछे रेलेवेंस ये है कि एट्थ ऑफ अगस्त 1942 को ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी का जो बॉम्बे सेशन था वो ख़त्म हुआ और उसके बाद महात्मा गांधी जी ने क्विट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत कर दी। ये असल में रेलेवेंस था क्विट इंडिया मूवमेंट, ठीक है। आगे चलते हैं, सेकंड क्वेश्चन, क्वेश्चन है स्टैटिक अफेयर्स का। पूछा जा रहा है क्या कैपिटल होती है लतविया की? What is the capital of Latvia? Vilnius, Beirut, Riga, Skopje. तो लतविया एक यूरोपियन कंट्री, वैसे एक बाल्टिक कंट्री, क्योंकि इसके बगल में जो सी है वो बाल्टिक सी है। मैं आपको मैप पे दिखाता हूँ। लतविया की वैसे कैपिटल होती है रीगा। अगर आप देखो ये मैप, ये यूरोप का मैप है, तो ये तीन कंट्रीज ना, लिथुआनिया, लतविया, बेलारूस, ये बाल्टिक कंट्रीज होती है। इसके बगल में बाल्टिक सी है और लतविया की कैपिटल क्या है? रीगा। करेंसी ये लोग यूज़ करते हैं यूरो, ठीक है। आगे चलते हैं, थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की डेथ एनिवर्सरी, हमारी कंट्री के फर्स्ट होम मिनिस्टर और फर्स्ट डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। उनकी डेथ एनिवर्सरी आज से कुछ ही आ, दिनों पहले ऑब्जर्व की गई। किस डेट को होती है उनकी death anniversary? Fourteen of December, fifteenth of December, sixteen of December या फिर सेवनटीन ऑफ दिसंबर। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की डेथ एनिवर्सरी हर साल ऑब्जर्व की जाती है on the date of fifteenth of December. पंद्रह दिसंबर को होती है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की डेथ एनिवर्सरी। तो उनका जन्म हुआ था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1875 में, डेथ हुई थी फिफ्टीन ऑफ दिसंबर 1950 में। थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को हम लोग नेशनल यूनिटी डे ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, क्योंकि इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है नेशनल यूनिटी डे। आगे चलते हैं, चौथा क्वेश्चन current affairs का। दुनिया में एक बहुत बड़ा ब्रांड है, लग्जरी का ब्रांड है शनैल, ठीक है। शनैल को मिल चुके हैं एक नए सीईओ, ग्लोबल सीईओ, और ये एक इंडियन ओरिजिन के इंसान है। क्या इनका नाम है? Leena Nair, Indra Nooyi, Reshma Shetty, Jayashree Ullal. Who has been appointed as the new global CEO of Chanel? Leena Nair, Indra Nooyi, Reshma Shetty, Jayashree Ullal.
इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है शनैल के जो नए सीईओ हैं उनका नाम है लीना नायर, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, तो ये है Leena Nair. Indian, Indian origin Leena Nair is new global CEO of French luxury group Chanel. आपने सुना होगा काफ़ी गानों में भी इसको यूज़ करते हैं शनैल को, ठीक है। तो शनैल एक, अ, फ्रेंच लग्जरी फैशन हाउस है और इसको फाउंड किया गया था 1910 में पेरिस फ्रांस में, ठीक है। आगे चलते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। हमारी कंट्री के प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने एक 3 दिन की विजिट शुरू की है, ये किस कंट्री के विजिट पे है? Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Russia. President of India has embarked on the 3 day visit to which nation? Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Russia. किस कंट्री की 3 दिन की विजिट पे हमारी कंट्री के प्रेसिडेंट जा चुके हैं? इसका सही आंसर है बांग्लादेश, क्योंकि 1971 की जो वॉर थी, इस वॉर में इंडिया ने पाकिस्तान को हराकर एक नई कंट्री बनाई थी। पाकिस्तान का एक हिस्सा होता था ईस्ट पाकिस्तान, उसको कन्वर्ट कर दिया गया था बांग्लादेश में। तो बांग्लादेश अपने 50 इयर्स इंडिपेंडेंस के पूरे कर रहा है, बड़े सारे इवेंट्स रख रहा है, तो उन सब चीज़ों को देखते हैं हमारी कंट्री के जो प्रेसिडेंट ऑफ बांग्लादेश गए हुए हैं। और कल सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर को इंडिया ने भी विजय दिवस सेलिब्रेट किया, क्योंकि 1971 सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर को हमने ये वाली जो वॉर थी इसको जीत लिया था, ठीक है। तो president Ramnath Kovind ji begins 3 day visit to Bangladesh for the fiftieth victory day celebration. छठवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs का। वो कौन सी स्टेट है जिसने टॉप किया है in the list with maximum beneficiaries under the Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana? इस स्कीम के अंदर जब हमने अनलॉक करना शुरू किया था कोविड के बाद, जब हमने रिस्ट्रिक्शन कम करनी शुरू की थी, इस स्कीम के अंदर लोगों को नौकरियां दिलवाने की कोशिश की थी। जो एम्प्लॉयर्स होते हैं, नौकरी देने लोग हैं, उनको मोटिवेट किया गया था कि आप ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियां दो और बदले में सरकार आपको बेनिफिट्स देगी, इंसेंटिव्स देगी। आपसे पूछा जा रहा है इस इनिशिएटिव के अंदर सबसे ज़्यादा नौकरियां कहाँ क्रिएट हुई थी? West Bengal, Jharkhand, Maharashtra, Chhattisgarh. Which state has topped the list of state with maximum, uh, of beneficiaries under the Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana? सबसे ज़्यादा बेनिफिशियरीज है महाराष्ट्र स्टेट की, बिल्कुल सही सत्य है, ठीक है। तो महाराष्ट्र में 6.5 लाख लोगों के को, लोग बेनिफिशियरी थे स्कीम के, सॉरी महाराष्ट्र में हाँ 6.5 लाख, तमिलनाडु में 5.5 लाख के आसपास, गुजरात में 4.5 लाख के आसपास, कर्नाटका में 3 लाख के आसपास, इतने बेनिफिशियरीज है वेरियस स्टेट्स के अंडर दिस स्कीम, ठीक है। आगे चलते हैं, सातवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। दिए गए ऑप्शन में से वो कौन सी जगह है जहां की सरकार दुनिया की पहली ऐसी सरकार बन गई जो 100% पेपरलेस हो चुकी है, मतलब किसी भी तरह से कागज़ का इस्तेमाल नहीं होगा। क्या यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के दुबई में जो गवर्नमेंट है उसने ऐसा किया है, स्विट्जरलैंड में लोजान की गवर्नमेंट ने, कनाडा के मॉन्ट्रियल की गवर्नमेंट ने, मलेशिया के कुआलालंपुर की गवर्नमेंट ने। तो पूरी कंट्री नहीं पर किसी कंट्री की एक जैसे स्टेट कह सकते हो, स्टेट ने अनाउंस कर दिया कि वो यहाँ पर पूरा पेपरलेस होने जा रहे हैं। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का एक एमिरेट जो कि है दुबई। तो यूएई टोटल 7 एमिरेट्स से बना हुआ है, उसमें से एक है दुबई, ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही सकता। तो Dubai has become world's first government to turn 100% paperless.
आगे चलते हैं। आठवां क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। Person of the year 2021 Time magazine के हिसाब से किसको अनाउंस किया गया? तो टाइम मैगजीन हर साल एक person of the year announce करते हैं। 2021 में कौन है? 2020 में थे जो बाइडन, यूएसए के प्रेसिडेंट जो बाइडन, और जो वाइस प्रेसिडेंट है कमला हैरिस, ये थे 2020 में। 2021 में कौन है? Joe Biden, Elon Musk, Vladimir Putin या फिर जेफ बेजोस। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है इस क्वेश्चन का, वो है असल में option number B, Elon Musk. आपको पता है Tesla, SpaceX, Neuralink, Boring company, कितनी रेवोल्यूशनरी कंपनीज हैं इनकी और कितनी बड़े स्केल पे इनकी कंपनी काम करती है। इस टाइम पे दुनिया के सबसे रिचेस्ट इंसान भी इलॉन मस्क है। तो ये है टाइम मैगजीन के person of the year for 2021, बिल्कुल सही सत्य। तो इलॉन मस्क इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। नाइन्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। तो दुनिया भर में जो बॉक्सिंग की गवर्निंग बॉडी है, पहले वो अपने आप को ए आई बी ए बुलाती थी, अब वो अपने आप को आई बी ए बुलाती है, ठीक है। आपको ये समझाता हूँ A I B A, I B A का कंसेप्ट। आपसे सिंपली वैसे इसको इंग्लिश में बुलाते हैं इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? Paris, Geneva, Brussels, Switzerland. A I B A rebrands itself as I B A with reforms for 2028 Olympics. तो 2028 के ओलंपिक्स से पहले ये इसको करना चाहते थे। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ होते हैं आई बी ए के? देखो हेडक्वार्टर्स होते हैं इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के स्विट्जरलैंड में। इन्होंने किया क्या है, लिखते थे इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन पर ऊपर ए आई बी ए लिख देते थे। ए आई बी ए होता था association international de boxe amateur. अभी ए आई बी ए खत्म कर दिया, अभी सिंपली आई बी ए होने जा रहे हैं। ये असल में इन्होंने यहाँ पर किया है और इसके हेडक्वार्टर्स है स्विट्जरलैंड, ठीक है। आगे चलते हैं। टेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। नुपी लाल डे ऑब्जर्व किया जाता है हमारी कंट्री की कौन सी स्टेट है, यूटी में। तो ये असल में जो मनाया जाता है दिन, ये होता है in the Indian state of Manipur. और जो मणिपुर में ब्रिटिश कॉलोनियल पावर्स के अगेंस्ट जो आ, लड़ाई लड़ी गई थी, उस उनमें जो वुमेन थे, ठीक है, उनको रिस्पेक्ट देने के लिए ये नुपी लाल डे ऑब्जर्व किया जाता है मणिपुर में। 12 तारीख होता है नुपी लाल डे, ठीक है। आगे चलते हैं, चलते हैं अपने 11वें क्वेश्चन। बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हमारी कंट्री में जो हिमालयाज है वो शुरू होते हैं जम्मू एंड कश्मीर से और जाते हैं अरुणाचल प्रदेश तक। इसके बीच में ये जो हिमालयाज है आर्क की तरह होते हैं, आर्क की तरह। आपसे पूछा है जो आर्क है ना, ये आर्क, इसकी लेंथ कितनी है? Himalayas run in an arc from west to east of India for about, क्या ये 1800 किलोमीटर की लेंथ है इसकी, कुछ 2200 किलोमीटर की, 2400 किलोमीटर, 2500 किलोमीटर। तो Himalayas run in an arc from west to east of India for about, कितने लेंथ तक ये आर्क चलती है? इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है असल में 2400 किलोमीटर की ये आर्क होती है, मतलब इस आर्क की बात हो रही है, इस वाली आर्क, ठीक है। तो ये जो ऐसी आर्क है हिमालयस की, इसकी अप्रॉक्सीमेट लेंथ होती है बिल्कुल सही सत्य 2400 किलोमीटर, ठीक है।
चलते हैं अपने ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है सोशल स्टडीज़ का। नंबर ऑफ डैम्स के हिसाब से, नंबर ऑफ डैम्स के हिसाब से इंडिया का रैंक क्या है दुनिया में? सेकंड, थर्ड, फोर्थ या fifth? What is the rank of India in terms of number of dams in the world? 2, 3, 4 या 5? तो नंबर ऑफ डैम्स के हिसाब से इंडिया का रैंक दुनिया में आता है चौथे नंबर पे। किन कंट्री से पीछे हम? तो सबसे ज़्यादा डैम्स का इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रॉन्ग है चाइना के पास, फिर यूएसए, फिर रशिया, चौथे नंबर पे इंडिया। अभी तो बहुत पोटेंशियल, अगर इंडिया चाहे तो ये पंजाब की तरफ और हम डैम्स बना सकते हैं, पंजाब और हिमाचल की तरफ और ब्रह्मपुत्रा की तरफ तो नॉर्थ ईस्ट में बहुत ही ज़्यादा डैम्स बनाए जा सकते हैं। तो अभी तो हमारे पास अच्छा खासा पोटेंशियल है डैम कंस्ट्रक्शन का, तो हम आराम से रशिया और यूएसए को बीट करके चाइना, चाइना तो बहुत ही बड़े स्केल पे बना चुका है डैम कंस्ट्रक्शन, तो हम कम से कम थर्ड पे तो आराम से आ सकते हैं, ठीक है। थर्टींथ क्वेश्चन, बस सेकंड लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, फाइनेंस और बैंकिंग का। हमारी कंट्री में MSME, micro small and medium enterprises का जो सेक्टर है, इसमें फाइनेंशियल डेवलपमेंट, फाइनेंशियल सपोर्ट का काम कौन देखता है? Reserve Bank of India, Ministry of Finance, Small Industries Development Bank of India या फिर NABARD. Dash is the apex body responsible for the development of MSME sector, micro small and medium enterprises sector को फाइनेंशियल हेल्प, फाइनेंशियल ग्रोथ के लिए कौन सी बॉडी रिस्पॉन्सिबल होती है? Reserve Bank of India, Ministry of Finance, SIDBI या फिर नाबार्ड। इस क्वेश्चन का जो स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है, एमएसएमई में लोन्स वगैरह का देने का मेन काम होता है सिडबी का, Small Industries Development Bank of India, ठीक है। तो SIDBI Small Industries Development Bank of India, इसको फाउंड किया था नाइनटीन नाइनटी, नाइनटीन नाइनटी में, हेडक्वार्टर है लखनऊ में। और तो मुझे लगता है हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट कुछ यहाँ पर है, ठीक है। सिडबी इसका बिल्कुल सही आंसर है। चलते हैं स्टूडेंट्स आज की क्लास के लास्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन है, अगर एक इंसान को एक सेविंग अकाउंट खुलवाना है तो दिए गए ऑप्शन में से किस जगह वो एक सेविंग अकाउंट खुलवा सकता है? Reserve Bank of India, NABARD, Exim Bank, Small Finance Bank. A person can open saving account in which of the following bank? इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर है, एक इंसान अगर इनमें से किसी एक में सेविंग अकाउंट खुलवाना चाहे तो उसका बिल्कुल एक ही ऑप्शन हो सकता है, Small Finance Bank. Reserve Bank of India तो एक बैंक ही नहीं है, तो रेगुलेटर है। नाबार्ड का काम है एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट में फाइनेंशियल सपोर्ट देना। एग्जिम होता है Export Import Bank of India. तो आंसर क्या बचा? स्मॉल फाइनेंस बैंक, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसके साथ इस क्लास में जितने क्वेश्चन, जितने टॉपिक मुझे कवर करने थे मैंने कवर कर लिए। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन स्टूडेंट्स हमने डिस्कस किया। आपकी पूरे हफ्ते की revision में ये जो क्लास है बहुत मदद करती है। तो पूरा हफ्ते का मेरा शेड्यूल यहाँ लगा हुआ है, आप शेड्यूल को बिल्कुल फॉलो कर सकते हो। कल सैटरडे को हमारी क्लास होगी Daily Current Affairs की सुबह 10 से 11, और उसके अलावा हमारी कल और कोई क्लास नहीं होगी। बाकी सारी क्लासेस का शेड्यूल आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। और अनअकैडमी ऐप पे क्लासेस अगर लगानी उसका भी सारा शेड्यूल यहाँ लगा हुआ है, उसको भी आप बिल्कुल चेकआउट कर सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो, अ, अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे स्टूडेंट्स, अनअकैडमी के ऐप पे ठीक है सत्यम, बहुत बढ़िया चीज़ है एडटेक। कुछ जगहों पे कुछ दिक्कतें भी हैं, पर मेजरली एडटेक प्लेटफॉर्म्स मदद ही कर रहे हैं क्योंकि नॉलेज काफ़ी अच्छे से फ्लो कर पा रही है और बहुत आप कह सकते हो फ्रीली फ्लो कर पा रही है, ठीक है। और ऑप्शंस बहुत ज़्यादा आ जाते हैं पढ़ने के लिए। ये एक बहुत अच्छी चीज़ है कि कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिस जो छोटे शहरों में नहीं उनकी प्रॉपर कोचिंग मिल पाती, तो वो आप एडटेक से बहुत ईजिली कर सकते हो, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, अनअकैडमी की ऐप पे Abhinav Joshi नाम से प्रोफाइल है, वहाँ जाकर मुझे बिल्कुल फॉलो कर सकते हो। जब भी मैं कोई लाइव क्लास शुरू करूँगा अपनी अनअकैडमी की ऐप पे, स्पेशल प्लस आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी कि क्लास शुरू होने वाली। मेरा स्टूडेंट्स टेलीग्राम चैनल का नाम है C A by Abhinav Joshi Unacademy. Classes के लिंक्स, क्लासेस के पीडीएफ सब कुछ आपको इस एक टेलीग्राम चैनल से अवेलेबल हो जाएगा। आप इसको बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो, C A by Abhinav Joshi Unacademy, सब कुछ आपको यहाँ से अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। कोई भी स्टूडेंट्स कोर्स परचेज करना अनअकैडमी के ऐप से, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो और कितनी भी ड्यूरेशन का आपका ये कोर्स हो सकता है, आप रेफरल कोड यूज़ कर सकते हो A B H I five zero, additional ten percent off आपको आपकी कोर्स अमाउंट के ऊपर मिल जाएगा, ठीक है। आज के डाउट बाय अनअकैडमी एक बड़ा इंटरेस्टिंग फीचर है। इसमें क्या होता है स्टूडेंट, जैसे आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हो और आपको कोई डाउट आता है, आप क्या कर सकते हो, सिंपली अनअकैडमी के ऐप पे जाओ, आज का डाउट बाय अनअकैडमी पे क्लिक करो, अपने डाउट किया तो स्क्रीनशॉट भेज दो या फिर उसका कॉपी पेस्ट करके हमको सेंड कर दो और हम आपको एक बहुत ही डिटेल्ड सोल्यूशन आपके डाउट का यहाँ पर वापस से भेज दें, ठीक है। स्टूडेंट्स, रिपोर्ट और विन इनिशिएटिव के बारे में आपको बताता हूँ। इसमें क्या होता है कि आ, अगर आपको ऐसा लगता है कि किसी भी एजुकेटर ने आपके सामने जो कंटेंट रखा है अगर वो किसी भी तरह से इनअप्रोप्रिएट है, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उस कंटेंट को रिपोर्ट कर सकते हो, बदले में अनअकैडमी आपको अवार्ड भी ज़रूर देता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसके साथ इस क्लास को यहाँ पर करते हैं and thank you for joining, have a very successful day. मिलते हैं हम अपनी कल सुबह की 10 से 11 बजे वाली क्लास के अंदर। तब तक स्टूडेंट्स थैंक यू। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो, उसको शेयर कर सकते हो। हम मिलते हैं कल सुबह की क्लास के अंदर। Thank you and have a very successful day students. Thank you ma'am, thank you.